दोस्तों, मैं आपको 5 मार्च 2024 को ही बता दिया था कि निर्मला सीतारमण की टिकट काटेगी भाजपा। निर्मला सीतारमण को 2024 चुनाव लड़ने नहीं दिया जाएगा या फिर ऐसे जगह से लड़ने दिया जाएगा जहां से वो चुनाव जीत ना सके। यानी आखिर नितिन गडकरी के साथ साथ निर्मला सीतारमण का भी पत्ता साफ हो गया है। लेकिन टिकट ना मिलने पर निर्मला सीतारमण मोदी और शाह पर आग की तरह बरसी। पूरा मामला क्या है बताएंगे आगे आपको विस्तार से, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का देश नीति पर। दोस्तों, 2024 Lok Sabha chunav एकदम सामने है, महज एक महीने भी बचा हुआ नहीं है। और नरेंद्र मोदी पिछले पांच विधानसभा चुनावों में और आने वाले Lok Sabha chunav में बहुत से कद्दावर नेताओं की पॉलिटिकल करियर को खत्म कर दिया है। शिवराज सिंह चौहान, वसुंधरा राजे, रमन सिंह से लेकर के केंद्र में पूर्व कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर, रविशंकर प्रसाद, पीयूष गोयल और अब निर्मला सीतारमण पर भी भाजपा ने कैंची चलवा दी। बीजेपी की पहली सूची में जब निर्मला सीतारमण और नितिन गडकरी का नाम नहीं आया तभी पता चल चुका था कि या तो इनके नाम काटे जाएंगे या फिर सीतारमण को कर्नाटक से और गडकरी को नागपुर से चुनाव लड़ने का मौका नहीं दिया जाएगा। निर्मला सीतारमण के सामने मोदी शाह ने ऐसे ऑप्शंस खड़े कर दिए कि मंत्री साहिबा ने खुद चुनाव ना लड़ने का मजबूरन में फैसला लिया। निर्मला सीतारमण इस बार Lok Sabha का चुनाव नहीं लड़ेंगी। बीजेपी चाहती थी कि वो तमिलनाडु या फिर आंध्र प्रदेश की किसी सीट से चुनाव लड़े, लेकिन वित्त मंत्री ने सामने से ही उस ऑफर को ठुकरा दिया है। अब एक मीडिया चैनल से बात करते हुए निर्मला सीतारमण ने चुनाव ना लड़ने को लेकर के विस्तार से अपनी बात रखी। मेरे पास चुनाव लड़ने के पैसे नहीं हैं। बीजेपी चाहती थी कि मैं तमिलनाडु या फिर आंध्र प्रदेश की किसी सीट से चुनाव लड़ूं। मैंने 10 दिनों तक सोचा, फिर जाकर मना कर दिया। जितने के कई क्राइटेरिया होते हैं, जाति से लेकर के कई दूसरे फैक्टर मायने रखते हैं। ना तो मैं तमिल हूं और ना ही आंध्र प्रदेश से जीतने की क्षमता रखती हूं और मेरे पास इतना फंड भी नहीं था। हाँ, मैं चुनाव नहीं लड़ने जा रही हूं। वित्त मंत्री से सवाल पूछा गया था कि जब आप फाइनेंस जैसे विभाग संभाल रही हैं तो आपके पास फंड की कमी कैसे हो सकती है? इस पर उन्होंने दो टूक जवाब देते हुए कहा, वो पैसा उनका निजी नहीं है बल्कि भारत का है। उनके पास सिर्फ उनकी सैलरी और सेविंग्स है और मैं अपनी सेविंग या सैलरी चुनाव में नहीं लगा सकती। यानी उन्होंने खुलकर कह दिया है भारतीय जनता पार्टी की ओर से उन्हें किसी तरह की सपोर्ट नहीं की जा रही है। निर्मला सीतारमण दोस्तों स्टार नेता हैं, स्टार प्रचारक हैं। अगर उनके पास पैसा नहीं है तो भाजपा खुद उन्हें पैसा देके चुनाव लड़वाएगी।
क्या मोदी जी को भी चुनाव लड़ने के लिए पैसा देना पड़ता है? निर्मला सीतारमण ने चुनाव न लड़ने की वजह तो बता दी। अब जानना जरूरी है कि देश के वित्त मंत्री की संपत्ति कितनी है, कि क्या वो वाकई चुनाव लड़, लड़ने के लिए पैसा उनके पास है नहीं। माई नेता वेबसाइट के मुताबिक निर्मला सीतारमण की कुल संपत्ति दो करोड़ पचास लाख निन्यानवे हजार है, तीन सौ छियानवे रुपए। इसमें चल रहे और अचल संपत्ति दोनों हैं। निर्मला सीतारमण के पास 315 ग्राम सोना है, उनके पास 2 किलो चांदी है। चुनाव आयोग के मुताबिक Lok Sabha और विधानसभा चुनाव में उम्मीदवार के खर्च का दायरा अलग-अलग है। Lok Sabha चुनाव में एक उम्मीदवार कम से कम पचानवे लाख रुपए तक खर्च कर सकता है। ये राशि 2022 में बढ़ाई गई थी। यानी हिसाब बता रहा है कि उनके पास चुनाव लड़ने के लिए पैसा है, लेकिन मोदी और शाह उन्हें चुनाव लड़ाना नहीं चाहते थे। अगर मोदी शाह फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमण की टिकट काट देते हैं तो सोचिए पिछले पांच सालों से अर्थव्यवस्था की किस तरह से उन्नति हुई या किस तरह से अर्थव्यवस्था की धज्जियां उड़ी। इसीलिए सीतारमण को 2024 का टिकट आला कमान नहीं देना चाहते थे। आखिर 2024 चुनाव, Lok Sabha चुनाव को लेकर के मोदी शाह इतने डरे हुए हैं कि इससे पता चल रहा है एक के बाद एक कद्दावर नेता सांसदों की टिकट काटे जा रहे हैं। और ये निर्मला सीतारमण को हटाना, फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमण को चुनाव लड़ने का मौका उनसे छीन लेना या इस तरह का मौका देना जिसे वो खुद ही ठुकरा दे। आंध्र प्रदेश हो या तमिलनाडु हो, हर एक जगह पर तमिलनाडु की बात की जाए तो वहां पर डीएमके की पकड़ है। डीएमके उनचालीस सीटें, अगर ओपिनियन पोल की माने तो कम से कम उनचालीस में से उनचालीस सीटें डीएमके के खाते में जाती हुई नजर आ रही थी। वहीं अगर बात आंध्र प्रदेश की करें तो आंध्र प्रदेश और तेलंगाना की बात की जाए तो वहां पर रीजनल पार्टी की पकड़ है, वहां पर कांग्रेस की पकड़ है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी आंध्र प्रदेश या तमिलनाडु में दूर दूर तक नजर नहीं आती है। ऐसे में निर्मला सीतारमण को वो जगह देना महज ये दिखाता है कि उन्हें ऐसा कोई सा भी सीट दिया जा रहा है जिसके बलबूते पर वो चुनाव न लड़ सके और उन्हें कैबिनेट से, उन्हें नेशनल पॉलिटिक्स से हटाया जा सके। निर्मला सीतारमण को इस तरह से खदेड़ना या लात मारना भारतीय जनता पार्टी की ओर से या आला कमान की ओर से, इसे आप किस अंदाज में देखते हैं? और अगर निर्मला सीतारमण को हटाया गया तो ये सवाल भी पैदा होता है कि देश की अर्थव्यवस्था पर एक बड़ा सा प्रश्न चिन्ह लग जाता है। इस पूरे विषय को आप किस तरह से देखते हैं, कमेंट कर अपनी राय हमारे साथ शेयर करें। क्या आपको लगता है कि फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमण के बाद अब शायद सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी की बारी है? आप अपनी राय हमारे साथ कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। ऐसी तमाम खबरों को निष्पक्षता के साथ पाने के लिए, चुनाव से जुड़ी हर एक अपडेट पाने के लिए देशनीति को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि कोई भी खबर से आप बेखबर ना रहें। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।